Welcome dear students. आइए हम लोग आज वर्कशीट नंबर 81 करेंगे class 9th के लिए। ये वर्कशीट जो है बेसिकली ये कोन शंकु पर आधारित है और उसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जिसको कि कर्व surface area बोलते हैं, उसका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जिसको कि टोटल surface area बोलते हैं और उसका आयतन जिसको कि वॉल्यूम बोलते हैं, इस पर बेस्ड है। तो चलिए हम क्वेश्चन को देखते हैं। पहले तो सबसे पहले कुछ सूत्रों को देख लेंगे। ये आपके सामने एक शंकु बना हुआ है। ये एल जो है वो उसकी तिर्यक ऊंचाई होती है जिसको स्लैंट हाइट कहते हैं। ये एच जो है वो उसकी ऊंचाई है जिसको एच कहते हैं और ये इसकी त्रिज्या है जिसको कि रेडियस आर कहते हैं। वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जो होता है वो होता है पाई आर एल। तिर्यक ऊंचाई जिसको स्लैंट हाइट कहते हैं वो होता है root under H square plus R square. कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो होता है वो होता है पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर और इसका आयतन जो होता है वो होता है one plus one by three pi R square H. तो ये तो फॉर्मूला था। अब चलिए क्वेश्चन बनाएँगे हम लोग। पहला क्वेश्चन पढ़िए। बोलता है कि एक शंकु है जिसका व्यास 10 है। व्यास 10 है तो आप फटाक से बोलिएगा कि सर रेडियस 5 होगा, क्योंकि रेडियस जो होता है वो व्यास का आधा होता है। तो व्यास 10 है यानी रेडियस 5 हो गया, डायमीटर का आधा। और इसकी तिर्यक ऊंचाई 13 दे रखी है, 13 दे रखी है, तो 13 ले लिया। अब बोलता है कि इसकी हाइट निकालो। तो अभी आपने क्या फॉर्मूला देखा, बेसिकली ये राइट एंगल ट्रायंगल का कंसेप्ट यूज करता है। राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है कि ये कर्ण जो होता है वह लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर के बराबर होता है। ओके, ये कंसेप्ट होता है। तो यहाँ पर आपको ऊंचाई मांग रहा है यानी ये मांग रहा है, तो h बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर स्लैंट हाइट का स्क्वायर माइनस रेडियस का स्क्वायर। वही चीज हमने किया है, 13 का स्क्वायर माइनस 5 का स्क्वायर, 13 का स्क्वायर 169, 5 का स्क्वायर 125, 169 में से 25 माइनस होगा तो कितना बचेगा, रूट अंडर 144, और रूट अंडर 144 की वैल्यू कितनी हो जाती है, 12 cm। अब आंसर देख करके बताइए कि सही ऑप्शन कौन सा लगाएँ। आप बोलेगा सर ऑप्शन नंबर ए को टिक कर दो। चलिए आपका कहा मान लेते हैं, ऑप्शन नंबर ए को टिक कर दिया। अब क्वेश्चन नंबर 2 को देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 2 जो है उसमें क्या कह रहा है कि इसकी तिर्यक ऊंचाई 7 है और आधार की त्रिज्या 2 है, तो इसमें लगने वाले कैनवास का क्षेत्रफल निकालो। अब कोई भी टेंट बनाओगे तो नीचे में तो कपड़ा नहीं डालते हैं, ऊपर ऊपर ही लगेगा कपड़ा।
तो इसमें वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आपको निकालना होगा। तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल के लिए जो भी कोई इंफॉर्मेशन है वो है, आपको लेंथ दे रखा है सेवन मीटर, रेडियस है दो मीटर, कैनवास का क्षेत्रफल निकालना है जो कि वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल के बराबर होगा। वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल। पाई की value twenty two by seven, radius जो है वो दो दे रखा है तो आप दो ले लो, और स्लैंट हाइट जो है वो सेवन दे रखा है। सेवन से सेवन कट गया, ट्वेंटी टू इंटू टू कितना आ गया, फोर्टी फोर मीटर स्क्वायर। अब आप मुझे बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन टिक कर दें। आपने देख लिया, अब आप बोलेगा कि सर इसमें ऑप्शन नंबर ए को टिक कर दीजिए, वो सही है, लीजिए कर दिया। अब आइए क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। बोलता है कि आधार की त्रिज्या सेवन सेंटीमीटर है, ओके, और तिर्यक ऊंचाई तेरह सेंटीमीटर है। तो बोलता है कि कुल पृष्ठ क्षेत्रफल निकालो। तो कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का सूत्र तो आपको पता ही है ना। आप बोलेगा हाँ सर पता है, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो होता है वो होता है पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर. ये देखिए ये रहा सूत्र आपका। तो चलिए इसी सूत्र को यूज करेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर थ्री को बना लेते हैं। ये रहा, आपको एल गिवन है थर्टीन सेंटीमीटर, आर गिवन है सेवन सेंटीमीटर, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल पूछा है। तो कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर ब्रैकेट के अंदर L plus R. Pi twenty two by seven, radius seven, L जो है वो थर्टीन और रेडियस फिर सेवन। ये सेवन और ये सेवन तो कैंसिल हो गया, यहाँ क्या बचा बाईस और ये तेरह और सात बीस। बाईस को अगर बीस से गुना करोगे तो कितना आ जाएगा फोर हंड्रेड फोर्टी, और ये सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर लगा दो। तो क्वेश्चन थ्री भी हो गया। अब क्वेश्चन थ्री में आप मुझे बताओ कि कौन सा आंसर टिक करें। तो आप बोलोगे कि सर इसमें आप ऑप्शन नंबर कौन सा टिक करना है, ऑप्शन नंबर ए को ही सर टिक कर दीजिए, वही सही है। तो चलिए ऑप्शन नंबर ए को ही टिक कर दिया, ये लीजिए। अब बोलता है कि तीन थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर त्रिज्या दे रखी है आपको, रेडियस गिवन है थ्री पॉइंट फाइव, रेडियस गिवन है कितना थ्री पॉइंट फाइव। बोलता है कि आधार का क्षेत्रफल निकालो। तो शंकु का आधार क्या होता है, एक वृत्त होता है, और उस वृत्त का क्षेत्रफल निकालो। यहाँ रेडियस दे रखा है थ्री पॉइंट फाइव, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. निकाल दो twenty two by seven, radius कितना है साढ़े तीन गुना साढ़े तीन, साढ़े तीन से थ्री पॉइंट फाइव से सेवन कट जाता है दो बार में, दो से ये बाईस कटता है ग्यारह बार में, ग्यारह को थ्री पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो thirty eight point five, thirty eight point five centimetre square. बताओ कौन सा आंसर टिक करें।
जल्दी बताओ मुझे। तो ऑप्शन नंबर बी। अब क्वेश्चन नंबर फाइव को करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव को मैंने नीचे बनाया है। पहले आप फिगर देख लो अच्छे से, आप फिगर देख लीजिए अच्छे से। यहाँ आपको व्यास दे रखा है फोर्टीन, व्यास आपको फोर्टीन दे रखा है, यानी त्रिज्या कितनी हो जाएगी, व्यास का आधा सेवन, और हाइट दे रखा है चौबीस, ये हाइट चौबीस दे रखा है, स्लेंट हाइट जो है वो कितना हो जाएगा पच्चीस, H square plus R square, और इसमें जो जो चीज बोलता है वो हम निकालेंगे आराम से। चलिए कोई हड़बड़ी नहीं है। Question number five, question number five कहाँ गया भाई, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पूरा मैंने ले लिया है। अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो एक बार में ही ले लेगा, सारा पार्ट सॉल्व हो रखा है, आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। अब हाइट दे रखा है 24 सेंटीमीटर, डायमीटर दे रखा है 14 सेंटीमीटर, तो रेडियस क्या हो जाएगा 14 बाई टू सेवन सेंटीमीटर। सबसे पहले तो तिर्यक ऊंचाई स्लैंट हाइट निकालो, तिर्यक ऊंचाई क्या हो जाएगा H square plus R square, चौबीस का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, चौबीस का स्क्वायर फाइव सेवेंटी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, ऐड करोगे तो छह सौ पच्चीस, यानी छह सौ पच्चीस का रूट कितना हो जाता है पच्चीस सेंटीमीटर, यानी तिर्यक ऊंचाई एल आ गई आपकी पच्चीस सेंटीमीटर। अब एल जब पच्चीस सेंटीमीटर आ गया है तो आधार का क्षेत्रफल निकालना है। आधार का क्षेत्रफल क्या होता है pi R square, twenty two by seven multiply seven into seven, एक सात एक सात कैंसल, क्या बचा बाईस गुना सात, बाईस गुना चार सात, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। तो ये हो गया। अब बी में बोलता है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालो, तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है पाई आर एल। देखो बेटा फॉर्मूला अच्छे से याद करो सारे लोग, उसके बिना ना एग्जाम में दिक्कत हो जानी है। अब तो स्कूल भी खुलने वाले हैं ना आप लोगों के। अब देखो ये सेवन और ये सेवन कैंसिल हो गया, बाईस गुना पच्चीस पाँच सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। अब कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर ब्रैकेट में L plus R, twenty two by seven radius seven, L पच्चीस और आर सेवन, ये सेवन और ये सेवन कैंसिल, बाईस गुना बत्तीस, बाईस गुना बत्तीस करोगे तो सात सौ चार सेंटीमीटर स्क्वायर। तो क्वेश्चन नंबर पांच में तीन पार्ट पूछा था, तीनों पार्ट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, और थोड़ा क्वेश्चन दिखा देता हूं पहले अपने बच्चों को मैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लीजिए। हाँ, क्वेश्चन नंबर सिक्स, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स दिख रहा है। बोलता है कि रजक नाम का एक कोई बच्चा है, वो मोटे कागज का यूज करके टोपी बना रहा है। टोपी बनाएगा तो क्या होगा, टोपी के नीचे खुला रखोगे तभी ना आपका सर उसमें जाएगा। तो आपको वक्र पृष्ठ की बात हो रही है, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल की बात हो रही है। अब टोपी की त्रिज्या है छह सेंटीमीटर और उसका हाइट है आठ सेंटीमीटर, ये भी डन हो गया। अब एल निकाल लो तो क्या हो जाएगा, एच का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर सिक्सटी फोर, छह का square thirty six, root under hundred यानी टेन सेंटीमीटर। क्लियर? लो थोड़ा जूम कर देता हूं।
किसी को स्क्रीनशॉट लेना होगा तो ले लेगा। अब देखो बेसिकली छह जो है वो कटता नहीं है बाईस से सेवन से तो मैंने पाई की वैल्यू 3.14 यूज़ कर ली है ओके तो पाई आर एल कर लिया तो 3.14 रेडियस जो है वो 6 और एल जो है वो कितना है 10 अब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 188.4 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। हो गया? अब question number seven question number seven जो है ये मुझे मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं इसे बोलूँगा कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से। अब बोलता है कि इसमें हाइट जो है वो डायमीटर के बराबर है और हमने डायमीटर को डी मान लिया तो रेडियस क्या होगा? डायमीटर का था डी बाई टू ओके कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। और तिर्यक ऊंचाई जो है हमको सेवन रूट फाइव सेंटीमीटर दे रखा है क्वेश्चन में। यहाँ देख रहे हो ना, सेवन रूट फाइव सेंटीमीटर दे रखा है। तो एल बराबर क्या होता है? Root under H square plus R square. H क्या है? डायमीटर का के बराबर तो D square plus D by two का स्क्वायर। तो डी बाई टू का स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा? डी स्क्वायर बाई फोर अब यहाँ क्रॉस कर दोगे तो four D square plus D square नीचे फोर और स्लेंट हाइट की वैल्यू सेवन रूट फाइव तो ये क्या हो गया? फाइव डी स्क्वायर नीचे फोर अब डी स्क्वायर जो है वो रूट में है तो एक डी बाहर आ गया, चार जो है वो दो बाहर आ गया और ये रूट पाँच फंस करके रह गया अंदर। अब हमको डायमीटर निकालना है तो डायमीटर क्या हो जाएगा? सेवन रूट फाइव ये रूट फाइव नीचे आ गया और ये टू जो है यहाँ पर ये मल्टीप्लाई हो गया। समझ में आ रही है ना बात? देखो मैं फिर से करके दिखा देता हूँ आपको। Root five by two D equal seven root five. Done. Sir यहाँ टू नीचे डिवाइड में है, इस तरफ़ ले जाएँगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। बिल्कुल सही कह रहे हो। Root five D equal seven root five multiply two, यानी डी क्या हो जाएगा? Seven root five multiply two divided by root five. ये रूट फाइव और ये रूट फाइव कैंसिल, यानी डी क्या हो गया? सेवन टू जा फोर्टीन। डायमीटर फोर्टीन आ गया, यानी रेडियस क्या हो जाएगा? उसका आधा, सात सेंटीमीटर। और जितना डायमीटर है उतना ही उसका हाइट भी है। ये तो क्वेश्चन में ही गिवन है कि क्या गिवन है कि उसकी ऊंचाई उसके आधार के व्यास के बराबर है, यानी हाइट भी 14 ही हो जाएगा। वही मैंने लिख दिया है कि डायमीटर जो है वो 14 अतः हाइट भी 14 क्योंकि डायमीटर जो है वो हाइट के बराबर है। और रेडियस भी निकाल दिया D by two fourteen by two यानी सेवन सेंटीमीटर। क्लियर? अब हमें यहाँ पर बोलता है कुल पृष्ठ क्षेत्रफल निकालो, तो कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो है उसका फॉर्मूला डाल लिया, पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर, ये सेवन और ये सेवन कट गया, यहाँ पे बचा बाईस और ये चीज। अब इसमें से सात कॉमन ले लिया तो यहाँ पर ये वन और यहाँ पर ये रूट फाइव, बाईस गुना सात एक सौ चौवन ब्रैकेट में one plus root five centimetre square. तो ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे, संभल के बनाना और इसको एक बार प्रैक्टिस भी कर लेना आप लोग तो अच्छा रहेगा।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया ना। अब क्वेश्चन नंबर एट करें क्या? Question number eight, question number eight में कुछ है ही नहीं। बोलता है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जो है वो दिया हुआ है। रुको मैं क्वेश्चन दिखा देता हूँ आप लोगों को, रुको क्वेश्चन ले आने दो मुझे एक क्वेश्चन। चलो भाई क्वेश्चन नीचे आ जाओ। हाँ चलो क्वेश्चन नीचे आ गया। अब देखो हो गया। अब बोलता है कि इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल हमको दे रखा है फोर फाइव टू सिक्स और कैनवास का दाम दे रखा है सत्रह रुपया पर मीटर स्क्वायर। तो करना क्या है, उसको मल्टीप्लाई कर देना। मल्टीप्लाई करना किसे नहीं आता है, मल्टीप्लाई करके मैंने यहाँ दिखा दिया है कितना हो गया, seven six nine four two, seventy six thousand nine hundred forty two rupees खर्चा होगा। जो कोई टेंट वेंट बनाते हैं ना तो नीचे कपड़ा नहीं लगता है, ऊपर ऊपर ही कपड़ा लगता है। तो ये क्वेश्चन एट फ्री में ही बन गया। क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है उसमें क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइन में कहता है कि एक गुंबज है जिसकी तिर्यक ऊंचाई और आधार का व्यास पच्चीस और चौदह है। तिर्यक ऊंचाई पच्चीस है, आधार का व्यास फोर्टीन है, यानी रेडियस क्या हो जाएगा फोर्टीन का आधा seven by two, fourteen by two, तो फोर्टीन बाई टू यानी सेवन मीटर। अब वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल बोलता है तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और एनसीईआरटी का जितना क्वेश्चन है वो सारा मैंने वीडियो बना करके पहले ही डाल दिया था बच्चों के लिए। थर्टीन पॉइंट वन से लेकर के थर्टीन पॉइंट एट तक का जितना वीडियो ढूंढोगे वो सारा आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पे, देखते रहिए उसको। अब ये सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, क्या बचा बाईस गुना पच्चीस, बाईस गुना पच्चीस कितना हो गया पांच सौ पचास मीटर स्क्वायर। अब बोलता है कि दो सौ दस रुपया पर हंड्रेड मीटर स्क्वायर के दर से खर्चा क्या होगा, तो पांच सौ पचास, दो सौ दस ऊपर नीचे हंड्रेड, ये जीरो ये जीरो कैंसिल, ये जीरो ये जीरो कैंसिल, क्या बचा पचपन गुना इक्कीस, पचपन गुना इक्कीस कितना होता है ग्यारह सौ पचपन रुपया। तो क्वेश्चन नंबर नाइन भी बन गया। Question number ten, question number ten ये रहा। Question number ten, question number ten को पहले पढ़ लो। बोलता है कि एक जोगर का टोपी है जिसका आधार की त्रिज्या सात है और ऊंचाई चौबीस है। बोलता है इस तरह का दस टोपी बनाएंगे तो कितना गत्ता लगेगा। तो टोपी जब बनाएंगे तो उसमें क्या होगा, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ही लेंगे। तो आ, पहले हमको एल निकालना होगा। एल क्या होगा, H square plus R square, तो चौबीस का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, पांच सौ छिहत्तर plus forty nine root under छह सौ पच्चीस यानी पच्चीस सेंटीमीटर। ये आपका एल आ गया, ये आपका एल आ गया। और ऐसा दस टोपी के लिए आपको गत्ता चाहिए, तो दस गुना वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ten into pi R L, दस गुना पाई बाईस बटा सात, रेडियस जो है सेवन है और एल जो है वो पच्चीस है। सेवन से सेवन कट गया, पच्चीस गुना बाईस गुना पच्चीस पांच सौ पचास, उस पर दस डालोगे तो पचपन सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, इतना गत्ता लगेगा, दस टोपियां बन जाएगी। अब करना है हमें question number eleven. Question number eleven की ओर मूव करते हैं।
क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या है पहले देख लो। बोलता है कि एक शंकु है जिसका आधार का क्षेत्रफल नाइन पाई है। आधार में क्या होता है? एक वृत्त होता है। तो पाई आर स्क्वायर बराबर नाइन पाई, ये पाई कैंसिल, ये पाई कैंसिल, आर स्क्वायर बराबर नौ यानी आर बराबर रूट अंडर नाइन यानी तीन सेंटीमीटर। और उसका एच जो है वो दे रखा है आपको चार सेंटीमीटर। तो आप सबसे पहले इसका एल निकाल लो। एल क्या होगा? Root under H square plus R square, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, रूट अंडर सोलह प्लस नाइन रूट अंडर पच्चीस, पच्चीस यानी पांच सेंटीमीटर। अब एल आ गया। अब कुल पृष्ठ क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो पाई आर ब्रैकेट में L plus R, three point one four radius three और ये फाइव प्लस थ्री एट, इस सबको मल्टीप्लाई कर लिया, seventy five point three six centimetre square. अब क्वेश्चन नंबर बारह जो है वो बहुत आसान क्वेश्चन है एकदम से। यहाँ बोलता है कि वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल 48 पाई दे रखा है। वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जो है 48 पाई दे रखा है और एल जो है वो आपको चार दे रखा है। ये पाई और ये पाई गया, यहाँ क्या बचा? आर इंटू एल बराबर अड़तालीस, एल की वैल्यू है चार, यानी आर कितना हो गया अड़तालीस बाई चार, बारह सेंटीमीटर। इसमें आधार का त्रिज्या ही पूछ रहा था ना, लीजिए आधार का त्रिज्या आ गया। तो इस तरीके से ये हो गया। आ, आप देखिए, अगर आपको लगता है कि किसी फ्रेंड के साथ शेयर करना है, उसका नहीं हुआ है ये काम, तो उसको भी करवा दीजिए। अब तो एग्जाम आने वाले हैं। चलिए, मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.